पलामू प्रमंडल से जुड़ी सभी ताजा तरीन खबरों के लिए सिर्फ एक ही जगह, Banshidhar News. और Banshidhar News अब यूट्यूब पर भी। नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि पलामू से जुड़ी सभी ताजा तरीन खबरें सबसे पहले पहुँचे आपके पास।
रामनवमी के इस शुभ बेला में जगत माता से हम विनती करते हैं, प्रार्थना करते हैं। गढ़वा, झारखंड, पूरे देश में आज जो महामारी कोरोना जैसी वैश्विक समस्या जो आज व्याप्त है, जगत माता इस दुख की घड़ी में पूरे देशवासियों को लड़ने के लिए ताकत दें, क्षमता प्रदान करें कि इस वैश्विक महामारी से हम बाहर निकल सकें। वैसे मैं अपने तरफ से और भारतीय जनता पार्टी की ओर से भी निवेदन करता हूँ, विनती करता हूँ कि पिछले दिनों इस देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी द्वारा इस वैश्विक महामारी के बारे में काफ़ी विस्तार से और काफ़ी सरल तरीके से उन्होंने लोगों को बताने का काम किया है। एक वैश्विक महामारी है और इससे बचने का एक एकमात्र विकल्प है लॉकडाउन करना, खुद को संयमित रखना, घरों में रखना, बाहर रोड पर नहीं आना, क्योंकि ये फैलने वाली बीमारी है। सोशल डिस्टेंसिंग उन्होंने कहा। हम अगर अक्षरशः मोदी जी के बात का अगर पालन करेंगे, उनके एक एक शब्द का अगर हम अनुकरण करेंगे, तो हमें लगता है इस वैश्विक महामारी से झारखंड समेत गढ़वा, झारखंड, पूरा देश इससे बाहर निकल सकेगा। वैसे गढ़वा जिला जिस जिला से हम आते हैं, यह दुनिया का सबसे गरीब जिला है, पूरे देश का सबसे गरीब जिला है। गरीबी, पलायन, भुखमरी यहाँ की प्रमुख समस्या है। आज मैं देखता हूँ कि कई अन्य राज्यों से जो हमारे यहाँ के लोग, यहाँ के बच्चे जो मजदूरी करने गए, रोजगार के लिए बाहर गए, बेचारे फंसे हुए हैं। सरकार उन्हें लाने के लिए प्रयास करे, राज्य सरकार का ये दायित्व भी बनता है। कोई राजनीति की चर्चा नहीं करते हुए राज्य सरकार, केंद्र सरकार, सबों का एक ही सोच है कि भाई इस वैश्विक महामारी से कैसे हम बाहर निकलें। लेकिन आज मैं देखा इस देश के वित्त मंत्री ने जिस संवेदनशीलता को दिखाते हुए यहाँ के आम जनों के लिए उन्होंने काफ़ी सस्ते दर पर चावल, गेहूं, दाल जो देने का उन्होंने घोषणा किया है। किसानों के खाते में दो हज़ार रुपया देना है, मनरेगा मजदूर का मजदूरी बढ़ाने का काम किया और भी कई तरह की कल्याणकारी योजना इस देश के वित्त मंत्री द्वारा यहाँ पर घोषणा किया गया है।
मैं इस राज्य के मुखिया आदरणीय मुख्यमंत्री जी से भी निवेदन करूँगा, इस दुख की घड़ी में, इस वैश्विक महामारी से लड़ने के लिए उन्हें भी थोड़ा एक कदम आगे बढ़ चढ़ करके मदद करना चाहिए, सहयोग करना चाहिए। लॉकडाउन तो मोदी जी ने समझाया, लोग समझ गए, हमें लगता है कि 90 परसेंट उसका लोग पालन भी कर रहे हैं। जो ना समझ लोग हैं उन्हें प्रशासन द्वारा काफ़ी विनती भी किया जा रहा है, आग्रह भी किया जा रहा है, उन्हें अवेयर किया जा रहा है कि भाई आप घर में खुद को लॉकडाउन रखिए, आप सुरक्षित रहेंगे, आपका गांव, समाज, देश, राज्य, जिला सुरक्षित रहेगा। लोग धीरे धीरे समझ भी रहे हैं और उस दिशा में लोग प्रयास भी कर रहे हैं। लेकिन इस गरीबी से, इस भूखमरी से भी लड़ने के लिए आदरणीय इस राज्य के मुखिया जी द्वारा भी जो घोषणा किया गया था, हमें लगता है कि यह सही अवसर है। उनका घोषणा का इससे ज़्यादा सदुपयोग के लिए कोई अवसर फिट हो नहीं सकता है। उन्होंने घोषणा किया था कि भाई हम बेरोजगारों को पाँच हज़ार, सात हज़ार रुपया महीना देंगे। इस दुख की घड़ी में मैं मुख्यमंत्री जी से भी विनती करूंगा, सभी बेरोजगार पढ़े लिखे नौजवानों के खाते में छः छः महीना का अगर आप तीस हज़ार रुपया, किसी पढ़े एम ए पास लड़के के बयालीस हज़ार रुपया, और पिछले पूर्ववर्ती सरकार ने जो किसानों के लिए कल्याणकारी योजना, मुख्यमंत्री कृषि आशीर्वाद जो योजना चलाने का काम किया था, हमें लगता है कि अगर उन किसानों के खाते में भी पाँच हज़ार रुपये एकड़ अगर सहयोग दे दिया जाए इस दुख की घड़ी में, इस वैश्विक महामारी के अवसर पर, यहाँ के लोगों का भला होगा। लोग इस दुख की घड़ी को काफ़ी आसानी से झेलेंगे, उन्हें खाने पीने का असुविधा नहीं होगा। ये सही अवसर है। मुख्यमंत्री जी भी संवेदनशील हैं, उन्हें आगे बढ़ चढ़ करके उन्हें अपने किए वादे का हमें लगता है अच्छा सा जरूर पालन करने का यह सही वक्त है। उन्हें भी इस बात को पालन करते हुए यहाँ के लोगों को दुख के घड़ी से निकलने में सहयोग और मदद करना चाहिए। बाकी मित्रों, इस वैश्विक महामारी का एक ही विकल्प है, जैसा मोदी जी ने भी कहा कि भाई लॉकडाउन रखें आप। मैं सभी लोगों से, गढ़वा जिला वासियों से हाथ जोड़ करके विनती, निवेदन और प्रार्थना करता हूँ, आप खुद को लॉकडाउन रखिए, लोगों को अवेयर करिए, जागरूक रख करिए कि वैश्विक महामारी है, इस विषम परिस्थिति से हमें बाहर निकलना है और बाहर निकलने का एकमात्र और मात्र यही रास्ता है लॉकडाउन। इस देश के प्रधानमंत्री जी ने कहा कि घर के सामने, दरवाजा के सामने आप लक्ष्मण रेखा टानिए, किसी परिस्थिति में आप उस लक्ष्मण रेखा को मत तोड़िए। रामायण में भी इसका चर्चा है, वर्णन है, पूरे दुनिया के लोग जानते हैं कि लक्ष्मण रेखा सीता माता ने क्रॉस किया था, क्या अंजाम हुआ, क्या विडम्बना, कितनी बाना, नाना तरह की बाधा विघ्न उन्हें झेलना पड़ा। आज उससे भी बड़ी वैश्विक समस्या हमारे सामने मुंह फाड़ कर खड़ी है। इस वैश्विक समस्या से निपटने के लिए हमें उस लक्ष्मण रेखा को किसी कीमत पर नहीं तोड़ना है। घर में थोड़ा अच्छा भोजन का दिक्कत हो सकता है, थोड़ा माड़ भात खाइए, थोड़ा घाटा माठा खाइए, सावा मिजरी खाइए, किंतु आप खुद बचिए, समाज को बचाइए, लोगों को बचाइए। कल आपके बाल बच्चा परिवार के लिए आप पूर्व की भांति काम आइए। मैं यही विनती करूंगा, यही निवेदन करूंगा। चूँकि सोशल डिस्टेंसिंग एकमात्र यही इसका इलाज है। इसका अक्षरशः पालन करने का, अपने को घर में संयमित होकर के रखना, इससे कोई बेहतर विकल्प नहीं है। धन्यवाद।